सब्सक्राइब कीजिए TechGuru Mukesh चैनल को और बेल आइकन को दबाइए, ऑल नोटिफिकेशंस को ऑन कीजिए लेटेस्ट टेक्नोलॉजिकल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है एक और न्यू फ्रेश वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि 33 बाई पंद्रह एम एम के लेबल के साइज़ को, यानी कि इस तरह के 33 बाई पंद्रह एम एम के लेबल के साइज़ को थ्री अप्स में हम अपने BarTender software में कैसे क्रिएट करेंगे, इस साइज़ के ऊपर कैसे हम डिज़ाइनिंग करेंगे और उस डिज़ाइन को कैसे हम अपने किसी भी लेबल प्रिंटर से प्रिंट करेंगे। दोस्तों मैंने काफ़ी सारे यूज़र को ऐसे देखा है कि छोटे लेबल के साइज़ को उनको क्रिएट करने में काफ़ी दिक्कत परेशानियों का सामना करना पड़ता है और कई कबार तो वो छोटे साइज़ जो है वो क्रिएट कर भी लेते हैं तो भी उनका जो फॉर्मेट है प्रिंटिंग के टाइम पे कटना शुरू हो जाता है लेफ़्ट राइट या फिर अप डाउन से। तो इसी का सोल्यूशन लेकर के आ गया हूँ मैं दोस्तों आज का ये वीडियो। इस वीडियो में मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा कि आप BarTender labeling software में इस तरह के साइज़ को, इस तरह के 33 बाई पंद्रह एम एम के लेबल के साइज़ को थ्री अप्स में कैसे आप क्रिएट कर सकते हैं और इस साइज़ के ऊपर कैसे आप अपने BarTender software में डिज़ाइनिंग कर सकते हैं और उस डिज़ाइन को कैसे आप अपने लेबल प्रिंटर से प्रिंट कर सकते हैं। तो बने रहिएगा मेरे साथ इस वीडियो में, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित होने वाली है। और ये वीडियो अगर आपके लिए हेल्पफुल साबित होती है तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ताकि इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव और टेक्नोलॉजिकल वीडियोस का लेटेस्ट अपडेट सीधा आप तक पहुंचता रहे। तो मैं अभी आ गया हूं अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पे। यहाँ से मैं अपने BarTender software को ओपन कर लेता हूँ। BarTender software ओपन हो जाने के बाद हमारे सामने किस तरह का विंडो देखने को हमें मिल जाता है। यहाँ पर हमें start a new BarTender document के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद हमारे सामने इस तरह का एक विंडो यहाँ पे ओपन हो जाता है। यहाँ पर दोस्तों हमें सब कुछ बाय डिफ़ॉल्ट इस विंडो में ऐसे ही रहने देना है और नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे हम नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देते हैं, हमारे सामने यहाँ पे प्रिंटर सेलेक्ट करने का ऑप्शन आ जाता है। तो यहाँ पे मैं प्रिंटर सेलेक्ट कर लेता हूँ जिस प्रिंटर में मुझे प्रिंट देना है। तो यहाँ पे मैं ये वाला प्रिंटर ले लेता हूँ T S C T T P two double four plus वाले को, और इसके बाद मैं यहाँ पे नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। अगर आप BarTender का अल्ट्रालाइट वर्जन यूज़ कर रहे हैं तो आपके तो आपके BarTender में प्रिंटर सेलेक्ट करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा, आप डायरेक्ट यहाँ पे रीडायरेक्ट हो जाएंगे स्टॉक सिलेक्शन में। यहाँ पर दोस्तों हमें सब कुछ बाय डिफ़ॉल्ट ऐसे ही रहने देना है और नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पे इस वाले पार्ट में हमें यहाँ पर हमें दो ऑप्शन देखने को मिल जाता है, सिंगल आइटम पर पेज और यहाँ पे मिल जाता है हमें multiple columns and row item per page. तो हमें यहाँ पे इस नीचे वाले मल्टीपल कॉलम्स के ऊपर टिक कर देना है। जैसे आप यहाँ पे टिक करते हैं, नीचे के दोनों ऑप्शन जो है वो यहाँ पे हाईलाइट हो जाते हैं। यहाँ पर हमें कॉलम्स के अंदर हमें चेंजेस करना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं लेफ्ट साइड में लेफ्ट से लेकर राइट तक तीन लेवल हैं। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, कॉलम में थ्री को टाइप कर लेंगे या फिर हम यहाँ से सिलेक्ट भी कर सकते हैं वन, टू और थ्री। इसके बाद हम यहाँ पे नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर हम सब कुछ बाई डिफ़ॉल्ट ऐसे ही रहने देंगे और नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देंगे। यहाँ पे इस विंडो में हम यहाँ पे पेज साइज़ के ऊपर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद हम यहाँ पे यूज़र डिफाइंड साइज़ के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे हम यूज़र डिफाइंड साइज़ के ऊपर क्लिक कर देते हैं, हमारे सामने विड्थ और यहाँ पे हाइट का जो ऑप्शन है वो यहाँ पे हाईलाइट हो जाता है। तो अब हमें हमारे लेबल का कैलकुलेशन कर लेना है कि हमारा लेबल का जो साइज़ है, फर्स्ट वाले लेबल और लास्ट थ्री वाले लेबल के बीच का जो साइज़ है वो कितना बनता है। तो हमारे एक लेबल का जो साइज़ है वो है thirty three M M into three करेंगे तो ये हमारा करीब नाइन्टी नाइन एम एम बन जाता है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक दो एम एम एक्स्ट्रा ले लेंगे। तो हम यहाँ पे हंड्रेड प्लस वन एम एम को यहाँ पे काउंट करेंगे तो यहाँ पे फोर इंचेस यहाँ पे दी हुई है। तो बाई डिफ़ॉल्ट हम यहाँ पे फोर इंचेस को ही रहने देते हैं, क्योंकि फोर इंचेस जो है वो हंड्रेड एम एम में ही काउंट होता है। इसके बाद हमें यहाँ पे हमारे लेबल का हाइट टाइप कर लेना है। तो हमारा जो लेबल का हाइट है वो है फिफ्टीन एम एम। तो फिफ्टीन एम एम को अगर हम इंचेस में काउंट करेंगे तो हमारा निकल के आता है ज़ीरो पॉइंट सिक्स एम एम। तो हम यहाँ पे ज़ीरो पॉइंट सिक्स टाइप कर लेंगे। ज़ीरो पॉइंट सिक्स टाइप कर लेने के बाद बाकी सब कुछ हम बाई डिफ़ॉल्ट ऐसे ही रहने देंगे और यहाँ पे हम नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर भी हम बाई डिफ़ॉल्ट सब कुछ ऐसे ही रहने देंगे और यहाँ पे हम नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। यहाँ पर भी हम सब कुछ ऐसे ही रहने देंगे और नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। अगेन नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे। अगेन फिर से हम नेक्स्ट के ऊपर यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर दोस्तों फिनिश में रिव्यूज देखने को यहाँ पे मिल जाता है। यहाँ पर आप अपने प्रिंटर को चेक कर सकते हैं कि किस प्रिंटर के ऊपर आप प्रिंट देने वाले हैं और आप अपने पेज के साइज़ को चेक कर सकते हैं। पेज का साइज़ इट मीन्स कि लेफ्ट से लेके राइट तक के बीच में जितने भी लेबल है उन सभी साइज़ को काउंट करके पेज का साइज़ बनता है। उसके बाद आप यहाँ पे अपने टेम्पलेट का साइज़ यानी कि एक लेबल का साइज़ आप यहाँ पे देख सकते हैं और इसी के साथ यहाँ पे राइट में आप यहाँ पे प्रीव्यू देख सकते हैं अपने लेबल का। इसके बाद हम यहाँ पे फिनिश के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे हम फिनिश के ऊपर क्लिक कर देते हैं, हमारे सामने जो तैंतीस बाई पंद्रह एम एम का लेबल का जो साइज़ है वो हमारे सामने यहाँ पे क्रिएट होके आ जाता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब हमारे इस लेबल में फॉर्मेट क्रिएट करना है, डिज़ाइन क्रिएट करना है, जिसको हम प्रिंट करना चाहते हैं अपने इस लेबल पे। कोई भी फॉर्मेट या डिज़ाइन बनाने के लिए आप यहाँ पर ऊपर दिए गए टूल्स को यूज़ करके आप यहाँ पे बेसिक से लेके एडवांस तक की डिज़ाइनिंग कर सकते हैं। इन टूल्स के ऊपर मैंने एक सेपरेटली अलग से वीडियो बना रखा है, ये वाला। इस वीडियो को आप देखकर सीख सकते हैं कि BarTender software में बेसिक से लेकर एडवांस तक की डिज़ाइनिंग आप कैसे कर सकते हैं। इस वीडियो का लिंक मैंने नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप उस लिंक पे क्लिक करके इस वीडियो को देख सकते हैं और सीख सकते हैं कि BarTender software में आप बेसिक से लेकर के एडवांस तक की डिजाइनिंग कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों मैं फटाफट से यहाँ पे एक छोटा सा फॉर्मेट क्रिएट कर लेता हूँ ताकि हम इस फॉर्मेट को अपने लेबल प्रिंटर पे प्रिंट कर सकें।
तो दोस्तों मैंने यहाँ पे एक छोटा सा फॉर्मेट क्रिएट कर लिया है। बेसिकली एक छोटा सा लेबल है ये, तो इसमें एक या दो लाइन के साइज़ को ही हम प्रिंट कर सकते हैं और उससे ज़्यादा अगर हम प्रिंट करने की कोशिश करेंगे तो टेक्स्ट का जो साइज़ है वो हमें बहुत छोटा करना पड़ेगा। एक या दो लाइन का जो फॉर्मेट है वो सफिशेंट है इस साइज़ में प्रिंट करने के लिए। जब भी हम अपने फॉर्मेट डिज़ाइन को क्रिएट कर लेते हैं उसके बाद हमें अपने हमें हमारे इस फाइल को सेव करना होता है हमारे कंप्यूटर में, ताकि ये परमानेंटली आगे तक सेव रहे। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, उसके लिए हम यहाँ पे फाइल में आएंगे। फाइल में आने के बाद हम यहाँ पे इसको सेव के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे हम सेव के ऊपर क्लिक कर देते हैं हमारे सामने यहाँ पे एक इस तरह से छोटा सा विंडो यहाँ पे एक ओपन हो जाता है। यहाँ पर हमें हमारे कंप्यूटर में एक पाथ चूज़ करना है, जहाँ पे भी जिस भी फोल्डर में या फिर जिस भी ड्राइव में हम इसको सेव करके रखना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पे इसी फोल्डर में इसको सेव करके रखना चाहता हूँ। सेव करने से पहले हम यहाँ पे अपने फाइल का एक नाम टाइप कर लेंगे, जिस नाम से हम इसको सेव करके रखना चाहते हैं। तो मैं फटाफट से एक नाम यहाँ पे टाइप कर लेता हूँ। तो मैंने अपना फाइल नेम जो है यहाँ पे टाइप कर लिया है। इसके बाद हम यहाँ पे सेव के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे हम सेव के ऊपर क्लिक कर देते हैं हमारा जो फाइल है वो हमारे कंप्यूटर में सेव हो जाता है। इसके बाद अब हमें हमारे इस फाइल को प्रिंट करना है हमारे लेबल प्रिंटर पे। उसके लिए हम क्या करेंगे, उसके लिए हम वापस से हम यहाँ पे फाइल में आएंगे और फाइल में आने के बाद हम यहाँ पे प्रिंट के ऊपर क्लिक कर देंगे। जैसे प्रिंट के ऊपर क्लिक कर देते हैं हमारे सामने फिर से एक छोटा सा विंडो यहाँ पे ओपन हो जाता है। आप यहाँ पर देख सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों हमें यहाँ पे अपने लेबल की क्वांटिटी डालनी है कि हम कितने लेबल्स को प्रिंट करना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पे अपने लेबल की क्वांटिटी डाल देता हूँ। मैं यहाँ पे, अ, 40 लेबल्स को डालता हूँ। लेबल की क्वांटिटी डाल लेने के बाद हम यहाँ पे नीचे आएंगे और इस प्रिंट वाले ऑप्शन के ऊपर यहाँ पे हम क्लिक कर देंगे। जैसे हम प्रिंट वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देते हैं हमारा जो लेबल है वो प्रिंट होना स्टार्ट हो जाता है। आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो लेबल है वो प्रिंट हो गया है। आप इसके फॉर्मेट को चेक कर सकते हैं, लेबल के साइज़ को चेक कर सकते हैं, इसकी प्रिंटिंग की क्वालिटी को चेक कर सकते हैं। और इसी तरह से दोस्तों आप भी अपने BarTender software में 33x15 mm के लेबल के साइज़ को क्रिएट कर सकते हैं, अपना फॉर्मेट या डिज़ाइन बना सकते हैं और अपने लेबल प्रिंटर से प्रिंट कर सकते हैं।
मैं उम्मीद करता हूँ मेरे द्वारा बताया गया एक एक स्टेप आपने इस वीडियो में कम्प्लीटली देखा होगा और BarTender software में 33x15 mm के लेबल के साइज़ को क्रिएट करना, उसके ऊपर डिजाइनिंग करनी और अपने लेबल प्रिंटर से प्रिंट करना आप सीख गए होंगे। अगर आपने ये तीनों चीज़ सीख लिया है तो इस वीडियो को एक लाइक कीजिए और इस वीडियो को अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। और अगर आपके मन में कोई कंफ्यूजन, कोई डाउट या फिर कोई सवाल है तो आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में दिए हुए बेल नोटिफिकेशन को प्रेस करके ऑन कर लीजिए। और अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो इस पेज को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए, ताकि इसी तरह की इन्फॉर्मेटिव और टेक्नोलॉजिकल वीडियोस का लेटेस्ट अपडेट सीधा आप तक पहुंचता रहे। तो मैं मिलता हूं आपसे इसी तरह की एक और इन्फॉर्मेटिव और टेक्नोलॉजिकल वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद।